चचा के दो बेटे थे, जबकि इकलौती बेटी माह पारा मुझसे दो बरस छोटी थी। वो बहुत खूबसूरत थी। हम दोनों की तबीयत एक जैसी थी। हम मैं भी हमारे वालिदीन की तरह आपस में बहुत प्यार और मोहब्बत था। कोई बात एक दूसरे से नहीं छिपाते थे। ये उन दिनों की बात है जब मैं एफ एस सी कर रही थी और मंजा मैट्रिक में थी। एक लड़का बार बार हमारे घर फ़ोन करता और मुझसे बात करने की कोशिश करता। अक्सर मैं फ़ोन बंद कर देती और कभी कभार बात कर लिया करती और कहती कि तुम गलत जगह फ़ोन करते हो, हैं, तुमसे बात नहीं कर सकती। जुम्हा का दिन था। वालिद चचा और मेरे भाई वगैरह सब शिकार खेलने गए हुए थे। मंजा मेरे साथ बैठी थी। मेरी वालदा चच्ची के पास गई हुई थी। मैं मंजा से इस लड़के का जिक्र कर रही थी। अचानक फ़ोन की घंटी बजी। मंजा बोली, आइमा तुम फ़ोन उठायो, मैं इससे बात करती हूँ और उसको समझाती हूँ कि वो आइंदा यहाँ फ़ोन न करे। मंजा ने उससे बात की, मगर उसकी बातों ने इस पर ऐसा जादू किया कि वो दो घंटे तक बातें करती चली गई और उसको अपना नंबर भी दे दिया। पहली गुफ्तगू में ही मंजा ने अपने बारे उसको सब कुछ बता दिया और वो सिर्फ यही मालूम कर सकी कि लड़के का नाम मौज़म है। इस दिन के बाद उनके दरमियान फ़ोन कॉल्स का सिलसिला जारी हो गया। वो अक्सर रात को फ़ोन करता, जब सब सो चुके होते। मंजा फ़ोन अपने कमरे में ले जाती और सुबह तक इसके साथ बातों में मशगूल रहती। मैंने कई मर्तबा उसे मना भी किया और कहा कि अगर ये लड़का वाकई तुमसे मोहब्बत करता है तो अपनी उम्मी को रिश्ते के लिए भेजे। तभी मेरी कज़न ने जवाब दिया, ये तो बात की बात है, पहले मैं लड़के से मिल तो लूं, पता तो चले कितने पानी में है। और हमारे वालदीन काफ़ी आज़ाद ख्याल हैं और ये शायद इसी का नतीजा था कि इस शहर में वाहिद लड़की मैं ही थी जो गाड़ी चलाया करती थी। एक दिन मंजा ने मौज़म को एक जगह मिलने के लिए बुलाया। मैं और वो गाड़ी पर इस जगह पहुंच गए। हम वहां काफ़ी देर ठहरे, मगर वो न आया। जब हम वापस जाने लगे तो मैंने देखा कि एक गाड़ी हमारा ताक़ुब कर रही है। कभी वो आगे निकल जाता भी। हम गाड़ी एक खूबसूरत नौजवान चला रहा था। हमने जान लिया कि यही मौज़म है। उस मुख्तसर मुलाकात में मंजा और मौज़म की कोई बात न हो सकी, मगर तारिफ हो गया तो उसके बाद उनकी मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया। जब शाम को मंजा के वालिद और भाई टीन्स खेलने जाते तो वो मुझसे मिलने का बहाना बनाकर हमारे घर आ जाती और वहां से मौज़म के साथ चली जाती। कुछ अरसा बाद उसने मुझ बताया कि मुनज़्ज़म उससे मिलने घर आता है।